Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका SSC CGL का 10 सितंबर के 2nd shift का एग्ज़ाम हो गया है दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 10 सितंबर के 2nd shift के एग्जाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC CGL exam से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि पंडित रविशंकर जी को 1999 में जो है कौन सा अवार्ड मिला था। तो देखिए पंडित रविशंकर की बात कर ले तो ये जो आपके सितार वाद्य यंत्र से संबंधित थे और इन्हें 1999 में जो है भारत रत्न अवार्ड से जो वो सम्मानित किया गया था। तो भारत रत्न आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा पंडित रविशंकर के अन्य पुरस्कार की बात कर ले तो देखिए इन्हें 1981 में जो है पद्म विभूषण से, 1967 में पद्म भूषण से, 1962 में संगीत नाटक एकेडमी पुरस्कार से और 1975 में संगीत नाटक एकेडमी फेलोशिप अवार्ड से। इसके अलावा जो आपका मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा जो कालिदास सम्मान दिया जाता है ना, इन्हें कालिदास सम्मान से जो है 1987-88 में जो वो सम्मानित किया गया था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा एग्जाम में एक प्रश्न पूछा जाता है कि भारत रत्न से सम्मानित पहली संगीतकार कौन थी। तो देखिए भारत रत्न से सम्मानित जो पहली संगीतकार थी ना, ये आपका एम एस सुब्बुलक्ष्मी थी और एम एस सुब्बुलक्ष्मी को जो है ये आपका उन्नीस सौ अंठानवे में जो है इन्हें भारत रत्न से जो वो सम्मानित किया गया था। और दूसरे जो व्यक्ति थे संगीतकार वो आपके जो है कौन थे, तो ये आपके जो है अ, अ, पंडित रविशंकर थे। और पंडित रविशंकर के बाद जो है आपके 2001 में जो है उस्ताद बिस्मिल्लाह खान और सुश्री लता मंगेशकर को जो है 2001 में जो है भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। इसके अलावा पंडित भीमसेन जोशी को जो है इन्हें 2009, कभी-कभी कहीं-कहीं पे जो आपका 2008 भी दिया रहता है, तो आप ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखिएगा कि 2008 दिया गया है या फिर 2009 दिया गया है। तो देखिए आपको इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। 2008-9 में जो है पंडित भीमसेन जोशी को जो है ये भारत रत्न पुरस्कार से जो वो सम्मानित किया गया था। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि A U is the symbol of, sorry symbol of which element, यानी किस तत्व का जो प्रतीक है ना वो आपका ए यू होता है। तो देखिए ये जो आपका ए यू जो सिंबल होता है ना ये आपका गोल्ड का होता है, यानी सोना का होता है। तो गोल्ड आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर बात कर ले गोल्ड का परमाणु संख्या अगर पूछा जाए कितना होता है, तो देखिए गोल्ड का जो एटॉमिक नंबर है ना ये आपका 79 होता है। और ये जो आपका किस ब्लॉक का एलिमेंट है, तो देखिए ये जो आपका जो गोल्ड है ना ये आपका आवर्त सारणी में ये जो आपका डी ब्लॉक का एलिमेंट है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा ये जो आपका गोल्ड का जो वो लैटिन जो है नेम पूछा जाता है, तो देखिए गोल्ड का जो आपका लैटिन जो नेम है ना ये आपका ऑरम है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि फंडामेंटल ड्यूटीज यानी मौलिक कर्तव्य जो है ये आपका किस अनुच्छेद में वर्णित है। तो देखिए मौलिक कर्तव्य की बात कर ले तो ये आपका अनुच्छेद इक्यावन ए और भाग चार ए में जो इसका उल्लेख जो है वो किया गया है। तो अनुच्छेद पूछा गया था तो अनुच्छेद इक्यावन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि आपके वर्तमान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं। तो देखिए वर्तमान में जो आपके ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं, लेकिन जो आपका दस मौलिक कर्तव्य है ना ये आपका बयालीसवें संविधान जो संशोधन हुआ था ना उन्नीस सौ छिहत्तर में, इसके माध्यम से जो है हमारे संविधान में दस मौलिक कर्तव्य को जो वो जोड़ा गया था। और यहाँ से एग्जाम में एक प्रश्न और पूछा जाता है कि किस समिति के सिफारिश पर जो है आपके मौलिक कर्तव्य को जो वो जोड़ा गया था। तो देखिए जो आपका सरदार स्वर्ण सिंह समिति थे ना, इनके सिफारिश पर जो है हमारे मौलिक कर्तव्य को जो वो जोड़ा गया था। और एग्जाम में यहाँ से प्रीवियस शिफ्ट में आपसे पूछा गया था कि जो आपका सरदार स्वर्ण सिंह समिति है ना, इन्होंने जो है कितने मौलिक कर्तव्यों का जो वो सुझाव दिया था। तो देखिए सरदार स्वर्ण सिंह समिति को जो समिति ने जो है आठ मौलिक कर्तव्यों का जो वो सुझाव दिया था। अब बहुत सारे बच्चे ये कमेंट्स करेंगे कि सर आप आठ बोल रहे हैं, लेकिन बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जो है दस मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि आठ जो आपका सुझाव दिया गया था सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर, और दो जो था ना वो आपका इंदिरा गांधी सरकार के द्वारा जो वो इम्प्लीमेंट किया गया था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। और जो आपका ग्यारहवां जो मौलिक कर्तव्य है ना ये कब जोड़ा गया था, तो ये आपका जो छियासीवां जो संविधान संशोधन हुआ था ना, जो कि आपका वर्ष दो हज़ार दो में हुआ था, और इसके माध्यम से जो है आपका ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य को जो वो जोड़ा गया था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। और मौलिक कर्तव्य का जो प्रावधान है ये किस देश के संविधान से लिया गया है, तो ये इससे आपका यूएसएसआर, जिसे वर्तमान में आपका रूस कहा जाता है, तो रूस देश के संविधान से जो है इसका प्रावधान जो है वो लिया गया है। तो ये तो हो गया आपका मौलिक कर्तव्य। अगर आपसे फंडामेंटल राइट्स यानी मौलिक अधिकार के बारे में पूछा जाए तो देखिए मौलिक अधिकार का जो वर्णन है ना ये आपका अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक है। वहीं अगर भाग की बात कर रहे हैं तो भाग तीन में जो है आपका मौलिक अधिकार का जो वर्णन है वो किया गया है। और मौलिक अधिकार को जो है ये आपका यूएसए देश के संविधान से जो वो लिया गया है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि who among the following published a book स्त्री पुरुष तुलना criticising the social differences between men and women, यानी पुरुष और महिलाओं के बीच सामाजिक अंतर की आलोचना करते हुए स्त्री पुरुष तुलना पुस्तक जो है ये किसने जो वो प्रकाशित की थी। तो देखिए ये जो आपका स्त्री पुरुष तुलना जो पुस्तक है ना ये आपका ताराबाई शिंदे के द्वारा जो है इसे अठारह सौ बिरासी में जो वो लिखा गया था। तो ताराबाई शिंदे आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर ताराबाई शिंदे की बात कर ले तो देखिए ताराबाई शिंदे जो है एक आपका नारीवादी कार्यकर्ता थी और इन्होंने जो है उन्नीसवीं सदी में भारत में पितृसत्ता और जाति का विरोध भी जो वो किया था। और इनका जो जन्म ये कहाँ पर हुआ था, तो देखिए ताराबाई शिंदे का जो जन्म है ना ये आपके आधुनिक महाराष्ट्र के जो है बुल्ढाना के बरार प्रांत में हुआ था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि द सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस यानी सीएसओ जो है ये आपका जीबीए यानी आपका जो एडॉप्टेड ग्रॉस वैल्यू एडेड है ना, ये इन विच ईयर यानी केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय ने जो है सकल मूल्य वर्धित को किस वर्ष में जो वो अपनाया था। तो देखिए केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय ने जो है वर्ष 2015 में जो है सकल मूल्य वर्धित उपाय को जो वो अपनाया था। तो 2015 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय यानी सीएसओ ने जो है साथ ही साथ ये भी घोषणा किया था कि भारत में राष्ट्रीय खातों के लिए जो आधार वर्ष है ना वो आपका 2011-12 होगा और ये जो आपका पिछले आधार वर्ष 2004-5 की जो वो जगह लेगा। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि द इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी यानी आईओसी का जो स्थापना है ना ये कब किया गया था। तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ की जो स्थापना है ना ये आपका पियरे डी कुबर्टिन के द्वारा 23 जून अठारह सौ चौरानवे को जो वो किया गया था। और इसके प्रथम अध्यक्ष जो ये कौन बने थे, तो ये आपके यूनानी व्यापारी डेमित्रिस विकेलिस जो है इसके प्रथम अध्यक्ष बने थे। तो 23 जून अठारह सौ चौरानवे आपका करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर बात कर ले आईओसी का मुख्यालय ये जो है कहाँ पर है, तो ये आपका ल्यूसाने स्विट्जरलैंड में स्थित है। वहीं अगर आईओसी, ये तो आपका आईओसी हो गया, अगर आईसीसी के बारे में पूछा जाए तो देखिए आईसीसी का जो फुल फॉर्म होता है ये आपका अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद होता है और इसकी जो स्थापना है ना ये आपका 15 जून 1909 को जो वो हुआ था। वहीं अगर बीसीसीआई का पूछा जाए, इससे पहले आपका बीसीसीआई का हेडक्वार्टर पूछा गया था जो कि आपका मुंबई में स्थित है और बीसीसीआई की जो स्थापना है ना ये आपका 1928 में हुआ था, दिसंबर 1928 में जो है बीसीसीआई की स्थापना जो वो हुआ था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर था कि which river is the boundary between India and Pakistan, यानी भारत और पाकिस्तान के बीच की जो है सीमा कौन सी नदी है। तो देखिए भारत और पाकिस्तान के बीच जो आपका नदी जो बहता है ना ये आपका रावी नदी है। तो रावी नदी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि ग्राम पंचायत के गठन का उल्लेख ये जो है किस अनुच्छेद के अंतर्गत जो वो किया गया है। तो देखिए ग्राम पंचायत के गठन का जो उल्लेख है ना ये आपका अनुच्छेद 40 में जो वो किया गया है। तो अनुच्छेद 40 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा पंचायती राज व्यवस्था से जुड़ी अन्य जानकारी के बारे में देख लेते हैं जहाँ से एग्जाम में जो है वो प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे कि पंचायती राज व्यवस्था की जो शुरुआत है ये कब किया गया था और कहाँ से किया गया था। तो देखिए पंचायती राज व्यवस्था की जो शुरुआत है ना ये 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को जो है भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जो है इसका जो शुरुआत है ये आपका राजस्थान के जो है नागौर जिले से किए थे। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा बात कर ले आपका जो पंचायती राज को जो है संवैधानिक दर्जा ये जो है किस संशोधन के द्वारा जो वो दिया गया था। तो देखिए जो आपका 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को जो आपका तिहत्तरवां जो संविधान संशोधन हुआ था ना, इसी अधिनियम के जरिए जो है पंचायती राज को जो वो संवैधानिक दर्जा जो वो दिया गया था। और ये जो आपका पंचायती राज को जो दर्जा है ना ये आपके भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में जो इसे शामिल किया गया है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि द जजेज of the Supreme Court are appointed by the president under which article, यानी भारत के जो आपके सुप्रीम सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं ना इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा जो है किस अनुच्छेद के तहत जो है वो किया जाता है? तो देखिए भारत में मुख्य न्यायाधीश और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की जो नियुक्ति है ना, ये राष्ट्रपति के द्वारा संविधान के अनुच्छेद 124 के जो है क्लोज टू यानी खंड टू के तहत जो है वो किया जाता है। तो अनुच्छेद 124 का जो है क्लोज टू आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर बात कर ले वर्तमान में भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है, तो देखिए भारत के जो वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश है ना, ये आपके डी वाई चंद्रचूड़ है और ये जो आपके पचासवें नंबर के हैं। और हाल ही में जो आपके डी वाई चंद्रचूड़ के द्वारा जो है सर्वोच्च न्यायालय के दो न्यायाधीशों की नियुक्ति भी जो है वो किया गया है। और वो दो न्याय दो नए न्यायाधीशों का नाम क्या है, तो देखिए पहला आपका न्यायमूर्ति प्रशांत कुमार मिश्रा और सेकंड आपका न्यायमूर्ति के वी विश्वनाथन की नियुक्ति जो वो किया गया है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। और सर्वोच्च न्यायालय में वर्तमान में आपके कितने न्यायाधीश हैं, तो देखिए वर्तमान में अभी चौंतीस न्यायाधीश हैं, जिसमें आपके एक मुख्य न्यायाधीश और तैंतीस जो वो अन्य हैं। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर था कि द इंडियन स्ट्रगल पुस्तक के लेखक कौन है, तो देखिए द इंडियन स्ट्रगल पुस्तक के जो लेखक है ना, ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस हैं। और नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा ही जो उन्नीस सौ उनचालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना जो वो किया गया था, तो सुभाष चंद्र बोस आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि 2022 ISSF world championship in Cairo Egypt, यानी जो आपका काहिरा में जो आपका ये अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाज जो खेल महासंघ हुआ था ना, सॉरी आईएसएसएफ जो विश्व कप 2022 में ये जो आपका इजिप्ट के कायरो में जो आयोजित किया गया था, इसमें भारत ने जो है कुल कितने पदक जो वो जीते। तो देखिए इजिप्ट के काहिरा में जो आपका आईएसएसएफ विश्व कप 2022 हुआ था ना, इसमें भारत जो है टोटल जो है सात पदक जो वो जीता था। और भारत जिसमें सात पदक में जो है आपका चार जो है वो गोल्ड जीता गया था भारत के द्वारा, और दो जो था वो आपका सिल्वर मेडल जीता गया था, और एक जो आपका ब्रॉन्ज मेडल जीता गया था। तो कुल मेडल जो पूछा गया था तो सात आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। वहीं पदक तालिका में जो इसमें भारत जो है वो पहले स्थान पर रहा था और दूसरे स्थान पर पदक तालिका में जो है ये आपका नॉर्वे देश रहा था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ रहता है कि हरेला जो त्यौहार है ना, ये किस राज्य में मनाया जाता है? तो देखिए ये जो आपका हरेला त्यौहार है ना, ये उत्तराखंड राज्य में जो है हरियाली, शांति, समृद्धि और पर्यावरण संरक्षण के त्यौहार के रूप में जो है इस त्यौहार को जो वो मनाया जाता है। तो उत्तराखंड आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा उत्तराखंड के अन्य त्यौहार और मेले की बात कर ले तो देखिए फूलदेव महोत्सव, भितौली महोत्सव, गंगा दशहरा महोत्सव, हिल यात्रा, कांगदली महोत्सव और नंदा देवी राजजाट, ये सभी जो आपके त्यौहार हैं ना, ये उत्तराखंड के हैं। और उत्तराखंड के अगर प्रसिद्ध मेले की बात कर ले तो देखिए उत्तरायणी मेला, बीसू मेला, नंद देवी मेला, पूर्णागिरी मेला, इसके अलावा जो है स्यालदेव बिखौती मेला, ये सभी जो आपके उत्तराखंड के जो है प्रसिद्ध मेले हैं। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि मुसलमानों की जो उत्पत्ति है ना, ये किस देश से हुआ था? तो देखिए मुसल, मुसलमान की बात कर लिया या फिर इस्लाम की जो उत्पत्ति है ना, ये आपका मक्का में हुआ था। और ये जो आपका मक्का है ना, ये आपका आधुनिक सऊदी अरब में स्थित है। तो ऑप्शन में आपका सऊदी अरब दिया गया था, तो सऊदी अरब आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा।
इसके अलावा बात कर ले इस्लाम के संस्थापक, ये जो है किसे माना जाता है, तो ये आपके पैगंबर मुहम्मद को जो है वो माना जाता है। और पैगंबर मुहम्मद का जो जन्म है ना ये 570 ईस्वी में जो है ये आपका मक्का में हुआ था और इनकी जो मृत्यु है ये आपका 632 ईस्वी में जो है ये मदीना में हुआ था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहा था कि गौतमी पुत्र सातकर्णी ये जो आपके किस वंश के राजा थे। तो देखिए गौतमी पुत्र सातकर्णी की बात कर ले तो ये जो आपके सातवाहन वंश के जो है तेईसवें शासक थे, तो सातवाहन वंश आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा एग्जाम में एक प्रश्न पूछा जाता है कि गौतमी पुत्र सातकर्णी की उपलब्धियों का जो उल्लेख है ना ये किस अभिलेख में किया गया है। तो देखिए इनकी उपलब्धियों का जो उल्लेख है ना उनकी माता गौतमी ने जो है ये नासिक शिलालेख में जो वो किया है, तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा अगर सातवाहन वंश की बात कर ले तो देखिए सातवाहन वंश की जो स्थापना है ना ये सिमुक के द्वारा जो वो किया गया था, तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि strontium barium in which group of periodic table, यानी जो आपके स्ट्रोंटियम और जो बैरियम तत्व है ना ये आवर्त सारणी के जो है किस समूह के जो वो तत्व हैं। तो देखिए स्ट्रोंटियम और बैरियम की बात कर ले तो ये जो आपका आवर्त सारणी यानी पीरियोडिक टेबल के जो है ये आपके दूसरे ग्रुप के जो वो आपके जो है ये एलिमेंट है, तो ग्रुप टू आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और देखिए ग्रुप टू को ही जो है ये आपका अल्कलाइन अर्थ मेटल्स यानी क्षारीय मृदा धातु भी जो वो कहा जाता है। और ग्रुप टू में जो है आपके कितने एलिमेंट्स आ जाते हैं, तो इसमें जो आपके छः एलिमेंट्स आ जाते हैं और वो छः तत्व कौन कौन से हैं। तो देखिए पहला आपका बेरिलियम है जिसका सिंबल आपका बी होता है, सेकंड आपका मैग्नीशियम है जिसका सिंबल आपका एम जी होता है, थर्ड आपका कैल्शियम है जिसका सिंबल आपका सी ए होता है, फोर्थ आपका स्ट्रोंटियम है जिसका सिंबल आपका एस आर होता है, फिफ्थ आपका बैरियम है जिसका सिंबल आपका बी ए होता है और सिक्स्थ आपका रेडियम है जिसका सिंबल जो है आर ए होता है। तो ये सारे फैक्ट जो है आपको ध्यान में रखना है। तो ग्रुप टू आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ रहा था कि which state in India was the first to introduce the mid day meal, यानी जो आपका मध्याह्न भोजन योजना को जो है सबसे पहले जो है लागू करने वाला राज्य कौन सा है। तो देखिए मिड डे मील योजना को सबसे पहले लागू करने वाला जो राज्य है ना ये आपका तमिलनाडु था। और इस योजना को लागू करने वाला पहला स्कूल अगर पूछा जाए तो ये आपका Saurashtra boys higher secondary school था जो कि आपका मदुरै में स्थित है। और इसे जो है कब लागू किया गया था, तो देखिए इस स्कूल में जो है ये आपका 1955 में जो है वो लागू किया गया था। तो तमिलनाडु आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूँ कि मिड डे मील योजना के तहत जो है प्राथमिक कक्षाओं के बच्चों को जो है प्रति स्कूल दिन जो है ये आपका 100 ग्राम और उच्च जो प्राथमिक कक्षाओं के जो बच्चे होते हैं ना उन्हें 150 ग्राम खाद्यान्न जो वो दिया जाता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। और ये जो आपके खाद्यान्न की जो आपूर्ति है ना ये किसके द्वारा किया जाता है, तो ये आपके भारतीय खाद्य निगम के निकटतम गोदाम से जो ये आपका निःशुल्क जो वो किया जाता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि त्रिभंग मुद्रा और लास्य जो है ये निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली का हिस्सा है। तो देखिए त्रिभंग मुद्रा और लास्य की बात कर ले तो ये जो आपका ओडिसी नृत्य शैली का जो वो हिस्सा है, तो ओडिसी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और ये जो आपका ओडिसी है ये आपका उड़ीसा राज्य का जो है एक शास्त्रीय नृत्य है। तो ओडिसी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि which of the following is cold blooded animal, यानी निम्न में से जो है कौन ठंडे खून वाला जो है वो जानवर है। तो देखिए ठंडे खून वाले जानवर में जो आपका ऑप्शन दिया गया था ना वो आपका चैमेलियंस दिया गया था, यानी जो आपका गिरगिट दिया गया था। तो देखिए ये जो आपका गिरगिट होता है ना ये आपका जो है कोल्ड ब्लडेड एनिमल होता है, यानी ठंडे खून वाला जानवर होता है। तो गिरगिट आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा कोल्ड ब्लडेड एनिमल के अन्य एग्जाम्पल की बात कर ले, जैसे कि मछली, सरीसृप में आपके सांप, छिपकली, कछुआ, मगरमच्छ, इसके अलावा उभयचर में जो है आपके मेढक और टोंडे और कीड़े, ये सभी जो आपके हैं ना ये कोल्ड ब्लडेड एनिमल है। और कोल्ड ब्लडेड एनिमल ये जो है किसे कहा जाता है? तो देखिए जो ठंडे खून वाले जो जानवर होते हैं ना ये आपके बाहरी वातावरण से जो है ये आपके उष्मा जो वो प्राप्त करते हैं और अत्यधिक टेम्परेचर की स्थिति में जो है ये जीवित नहीं रह सकते हैं, उन्हें जो है आपका कोल्ड ब्लडेड एनिमल जो वो कहा जाता है। वहीं अगर गर्म खून वाले जानवर की बात कर ले तो देखिए गर्म खून वाले जानवर वे जानवर होते हैं जो अपने शरीर के तापमान को जो है अपने दम पर ही जो वो नियंत्रित कर सकते हैं। और गर्म खून वाले जानवर में अगर एग्जाम्पल की बात कर ले तो देखिए पक्षी, स्तनधारी, कुत्ते, इसके अलावा ये सभी जो जानवर है ना ये आपके गर्म खून वाले जानवर है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि wicket keeper term is related to which sport, यानी विकेट कीपर जो शब्द है ना ये किस खेल से संबंधित है? तो ये आपका क्रिकेट खेल से संबंधित है, तो क्रिकेट आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि भारत में अंगूर का जो सबसे बड़ा उत्पादक राज्य पूछा गया था। तो देखिए भारत में अंगूर का जो सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है ना ये आपका महाराष्ट्र राज्य है, तो महाराष्ट्र आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और इससे प्रीवियस शिफ्टों में जो आपका पल्सेज यानी दलहन के बारे में जो पूछा गया था कि सबसे ज़्यादा जो दाल का जो उत्पादन है ना ये किस राज्य में किया जाता है, तो देखिए 2024 के अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा जो दाल का उत्पादन है ना ये आपका मध्य प्रदेश राज्य में किया जाता है। उसके बाद जो आपका कौन सा राज्य आ जाता है, तो उसके बाद जो आपका राजस्थान राज्य आ जाता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि which of the following water bodies has the highest salinity, यानी निम्नलिखित जल निकायों में से जो है किसके जो है वो सबसे अधिक लवणता होता है। तो देखिए सबसे अधिक लवणता वाला जो आपका जल निकाय है ना ये आपका तुर्की का लेक वैन है। तो ऑप्शन में आपका लेक वैन तुर्की का दिया गया था, तो लेक वैन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर आगे के शिफ्ट में आपसे पूछा जाए कि भारत में अंतर्देशीय खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है, यानी लार्जेस्ट इनलैंड सैलिन वाटर अगर पूछा जाए लेक कौन सा है भारत में, तो ये आपका सांबर झील है। और ये जो आपका सांबर झील है ना ये कहाँ पर स्थित है, तो ये आपका राजस्थान राज्य में स्थित है। वहीं अगर दुनिया का सबसे बड़े खारे पानी की झील पूछा जाए तो ये तो आपका सैलिनिटी के बारे में पूछा गया है, लेकिन अगर खारे पानी की झील के बारे में पूछा जाए तो ये आपका कैस्पियन सागर है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। वहीं अगर सबसे बड़ी लैगून झील पूछा जाए तो देखिए भारत की जो सबसे बड़ी लैगून झील है ना ये आपका चिल्का झील है। और भारत का सबसे मीठे पानी की सबसे बड़ी झील अगर पूछा जाए तो ये आपका उलर झील है। और ये जो आपका चिल्का झील है ये कहाँ पर स्थित है, तो ये आपका उड़ीसा राज्य में स्थित है। वहीं अगर उलर झील की बात कर ले तो देखिए ये जो आपका उलर झील है ना ये भारत की जम्मू और कश्मीर में जो है बांदीपुरा जिले में स्थित है।
तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि विलायत खान का जो संबंध है ना ये किस वाद्य यंत्र से है? तो देखिए विलायत खान का जो संबंध है ना ये सितार वाद्य यंत्र से है, तो सितार वाद्य यंत्र आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा प्रमुख वादक और उनके वाद्य यंत्र और उनके वादक के बारे में देख लेते हैं, जहाँ से आगे के शिफ्ट में आपसे पूछे जा सकते हैं। जैसे कि अगर संतूर वाद्य यंत्र की बात कर ले तो इसमें आपके पंडित शिव कुमार शर्मा और भजन सुपारी ये जो आपके संतूर वाद्य यंत्र से संबंधित है। बांसुरी वादक में आपके हरिप्रसाद चौरसिया और पन्नालाल घोष जो है संबंधित है। तबला वादक की बात कर ले तो देखिए जाकिर हुसैन, अल्लाह रखा, साबिर खान, पंडित किशन महाराज, पंडित ज्ञान प्रकाश घोष, इन सभी का जो संबंध है ये आपका तबला वाद्य यंत्र से है। सरोद वादक की बात कर ले तो अलाउद्दीन खान, अली अकबर खान, अमजद अली खान और बुद्धदेव दास गुप्ता, इन सभी का जो संबंध है ये आपके सरोद वाद्य यंत्र से है। सहनाई वादक की बात कर ले तो देखिए बिस्मिल्लाह खान, कृष्णा राम चौधरी और अली अहमद हुसैन, इनका जो संबंध है ये आपके सहनाई वादक से है। सितार में आपके जो है पंडित रविशंकर, शाहिद परवेज खान, बुद्धादित्य मुखर्जी और अनुष्का शंकर, इन सभी का जो संबंध है आपके सितार वाद्ययंत्र से है। सारंगी वाद्ययंत्र में आपके शकूर खान, पंडित रामनारायण, रमेश मिश्रा और सुल्तान खान, इनका जो संबंध है ये आपके सारंगी वाद्ययंत्र से है। वीणा वादक की बात कर ले तो देखिए जिया मोइदुन डागर, इसके अलावा अयंगिरी इसके अलावा अयंगिरी श्याम सुंदरम, दोरई स्वामी अयंकर, इनका जो संबंध है ये आपका वीणा वाद्ययंत्र से है। रुद्र वीणा में आपके असद अली खान आ जाते हैं। मोहन वीणा में आपके पंडित विश्व मोहन भट्ट हो जाते हैं, जिन्हें मोहन वीणा का आविष्कारक के रूप में भी जो वो जाना जाता है। वहीं अगर वायलिन वादक की बात कर तो देखिए वायलिन वादक में आपके सुश्री गोपाल कृष्ण, श्रीमती एम राजम, इसके अलावा N R Muraleedharan, M Chandrasekaran, Vijay Jog, इसके अलावा लालगुड़ी जयरामन, इन सभी का जो संबंध है ये आपके वायलिन वादक से है। घटम की बात कर ले तो देखिए घटम में जो आपके T H Vinayak Ram, E M Subramaniam, ये जो आपके घटम से संबंधित है। मृदंगम में आपके K B Prasad, S S V Raja Roy, Umayalpuram Sivaraman, इन सभी का जो संबंध है ना ये आपके मृदंगम से है। यू श्रीनिवास का जो संबंध है ये आपका मैंडोलिन से है। तोताराम शर्मा का जो संबंध है ये आपका पखावाज से है। अन्नपूर्णा देवी का जो संबंध है ये आपका सुर बहार से है। ब्रजभूषण काबरा का जो संबंध है ना ये आपका गिटार वाद्य यंत्र से है। तो ये सारे फैक्ट जो आपको ध्यान में रखना है। तो इतने क्वेश्चन जो है आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले हैं जो कि 100% रियल और ऑथेंटिक है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह रियल एनालिसिस पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.